फ्रेंट्स मेरे कई ऐसे सस्क्राइबर हैं जो कहते हैं कि as long as या so long as को कैसे यूट करें तो आईए फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में as long as या so long as का concept समझें फ्रेंट्स as long as या so long as का मिनी जब तक होती है जैसे फ्रेंट्स अगर आपको अपने life में कहना हो जब तक तुम इंतजार करोगे train चली जाएगी या अगर आप कहना चाते हैं जब तक तुम मेरा कार चलाना चाहो तुम चला सकते हो या जब तक तुम यहां रहना चाहो तुम रह सकते हो तो आएए फ्रेंट्स सिखें कि इस तरह के सेंटेसे जहां आपको कहना पड़ता है जब तक या तब तक कैसे बोलना है फ्रेंट्स इस तरह के सेंटेसे में जब तक की बाद आने वाले सेंटेस के पहले कॉमा या तब तक आप देख सकते हैं कहने का मतलब है friends कि जब तक वाले sentences में जब दूसरा sentence सुरू होता है तो कई बार तब तक लिखी होती है और कई बार कॉमा दी होती है तो जब आप इस तरह के sentences को translate करेंगे तो चाहे वहाँ तब तक लिखा हो या कॉमा दिया हो उसके लिए आप सिर्फ कॉमा का ही use करेंगे यानि तब तक के लिए आप कोई भी English word नहीं लिखेंगे कैसे आईए इस बात को example में समझें जब तक तुम मेरा कार चलाना चाहो जब तक मैं लिखूंगा as long as जब तक तुम मेरा कार चलाना चाहो as long as you want to drive my car यहाँ कॉमा है आप भी दीजिए बाइदवे अगर यहाँ तब तक लिखा होता तो भी आपको कॉमा का ही use करना होता क्यों क्योंकि तब तक के लिए कोई भी English word नहीं लिखी जाएगी तुम चला सकते हो you may drive जब तक तुम मेरा कार चलाना चाहो तुम चला सकते हो as long as you want to drive my car you may drive और यह translate हो चुका है आज़े friends अब इसको translate करें जब तक तुम यहाँ रहना चाहो तुम रह सकते हो जब तक तुम यहाँ रहना चाहो as long as you want to leave here friends आप as long as you want to leave here you may leave तो friends उस तरह के sentences जहाँ आप कहते हैं जब तक as long as या so long as का use करके बोलेंगे जैसे जब तक मैं अंग्रेजी पढ़ा सकता हूँ मैं पढ़ाओंगा As long as I can teach English I'll teach जब तक आप मुझे सहारा देंगे मैं आप के लिए दुआ करूँगा As long as you support me I'll pray for you जब तक आप धूट बोलेंगे मैं आपको पीटूँगा As long as you till alive I'll beat you जब तक आप गुना करेंगे आप परिशान रहेंगे As long as you crime you will be in problem तो friends उमीद करता हूँ कि इस तरह के sentence है जहाँ कहते हो जब तक तब तक आप बड़े आसानी से बोल पाएंगे जब तक के लिए as long as या so long as और तब तक के लिए आप कॉमा का यूज करेंगे Friends अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो please share करना ना भूलना फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए Bye